बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 27 क्या कह रहा है देखिए, किसी परीक्षा में 5% अभ्यर्थी अयोग्य हो गए तथा योग्य अभ्यर्थियों के 85% परीक्षार्थी सामान्य वर्ग के थे। यदि 4275 योग्य परीक्षार्थी अन्य वर्गों से संबंध रखते हैं तो बताइए परीक्षा में कुल कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। आसान क्वेश्चन है। टोटल आपको कह रहा है कि 5% अभ्यर्थी जो है वो अयोग्य घोषित कर दिए गए, तो टोटल कितने हमारे पास वही हमें पूछ रहा है। तो टोटल के बारे में हमको जानकारी नहीं है, तो हमने मान लिया टोटल कितने अभ्यर्थी हैं एक्स, उसका 5% तो अयोग्य है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब 5% अगर अयोग्य है एक्स का, तो एक्स का 95% जो होगा वो कौन होंगे, योग्य अभ्यर्थी होंगे। ठीक है, फिर आपको क्या बोल रहा है, योग्य अभ्यर्थियों के 85% जो है वो सामान्य वर्ग के हैं। ये हो गए टोटल अभ्यर्थी, 5% अयोग्य था तो 95% योग्य हो गया। अब ये हो गए आपके पास योग्य अभ्यर्थी, इनका कह रहा है 85% जो है सामान्य वर्ग के हैं, तो ये अपने आप में 100% है, तो इसका 85% है सामान्य वर्ग का। तो आगे आपको कह रहा है यदि 4275 योग्य परीक्षार्थी अन्य वर्गों से संबंध रखते हो, तो ये अपने आप में 100% है, इसका 85% जो है वो सामान्य वर्ग का है, तो इसी का 15% जो है वो दूसरे वर्ग का होगा। तो इसका 15% हम ले लेते हैं जो कि दूसरे वर्ग का है और जो कि प्रश्न के अनुसार किसके बराबर है, 4275 के बराबर। तो यही अब आपको वैल्यू निकालनी है, कुल कितने अभ्यर्थी थे, मतलब x का मान आपको ज्ञात करना है। हो चुका आंसर, तो जो कट रहा है उसको काट लेते हैं सिंपल सा। 15 से इसको हम कैंसिल कर सकते हैं सीधा सीधा, तो 15 से इसको हमने कैंसिल कर दिया, 15 से ये चला गया सबसे पहले कितनी बार, दो बार, ठीक है, 30 तो कितना रह गया 12, तो वो हो गया 127, फिर चला गया ये 15 से कितना 8 बार, तो 120, फिर कितना रह गया 7, तो वो हो गया 75, फिर 15 से ये चला जाएगा कितनी बार, <clears throat> 5 बार, ठीक है। अब 95 से 285 को हम कैंसिल कर सकते हैं, कितनी बार चला जाएगा, 3 बार, 9 का 3 से 27 मतलब 270 और 5 का 3 से 15, 270 और 15 कितना हो गया 285, तो ये 3 बार चला गया। अब जो आपको वैल्यू निकालनी है x की वो निकल चुकी है, 100 का 100 से आप गुणा कर लेंगे, फिर उसका आप गुणा कर लेंगे 3 से, तो फाइनली x की वैल्यू आ जाएगी कितनी, 30,000। तो हम कह सकते हैं टोटल जो अभ्यर्थी थे वो कितने थे, 30,000, 30,000, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 27। इसी क्वेश्चन नंबर 27 के साथ में मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं रुक्मिणी पब्लिकेशन की और उसमें हम बात कर रहे हैं प्लेटफॉर्म बुक के बारे में और हमारा चैप्टर चल रहा है परसेंटेज, जिसका हम देख रहे हैं लेवल नंबर सेकंड और उसका पार्ट देख रहे हैं हम सिक्स, जिसका एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन अगला देखिएगा। क्वेश्चन अगला आपको कह रहा है आठ व्यक्तियों का औसत भार 1.5 किलोग्राम बढ़ जाता है, तब उनमें से एक व्यक्ति जिसका भार पैंसठ किलोग्राम है उसके स्थान पर एक नया व्यक्ति आ जाता है। तो ये कब होता है? ये उस समय होता है जब पैंसठ किलोग्राम वाला बाहर जाता है और उसकी जगह नया कोई आता है, तो उन आठ व्यक्तियों का जो औसत भार है वो 1.5 किलोग्राम से बढ़ जाता है। तो आपको कह रहा है नए व्यक्ति का भार क्या होगा। वैसे ये जो प्रश्न है ये प्रश्न आपके प्रतिशत का तो नहीं है, ये प्रश्न आपके औसत एवरेज का है, लेकिन हमारी बुक में इसी सीक्वेंस में दे रखा है इसलिए हम इसको भी कर लेते हैं। तो आपको कह रहा है नए व्यक्ति का भार क्या होगा, तो आपको उसका वजन निकालना है। तो आप देख सकते हैं बाहर एक जना जा रहा है, आठ में से एक बार गया तो सात हो गए और एक वापस आया तो व्यक्ति वापस फिर से कितने हो गए, आठ हो गए। अब इस बाहर जाने वाले का वजन है पैंसठ किलोग्राम, तो जो बाहर जा रहा है उसकी जगह कोई नया आ रहा है जिससे कि औसत भार में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। तो ये तो डेफिनेटली जो नया आने वाला उसका भार बाहर जाने वाले से तो अधिक ही होगा, तो पैंसठ किलोग्राम से तो वो ज्यादा ही होगा जो नया आ रहा है, क्योंकि एक के जाकर एक के आने से अगर एवरेज बढ़ रहा है तो इसका मतलब आने वाला जाने वाले से क्या है, भारी है। तो 65 प्लस होगा, ये तो तय है। अब कितना प्लस होगा वो जरा हम देख लेते हैं। औसत में कितनी वृद्धि हो रही है, 1.5 किलोग्राम की। टोटल व्यक्ति कितने हैं, आठ, तो टोटल में कितनी वृद्धि हुई, आठ से गुणा करके देख लेते हैं। ये हटेगा, ये लगेगा, पांच से गया, ये भी पांच से गया, फिर ये दो से गया, चार का तीन से हो गया बारह, तो 65 पे 12 को ऐड कर लेते हैं तो ये हो गया 77 किलोग्राम, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, चौथा। तो ये था क्वेश्चन नंबर 28 जिसका आंसर आ रहा है डी ऑप्शन 77 किलोग्राम। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 29 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 29, देखिए जरा। क्वेश्चन नंबर 29 आपको ये कह रहा है किसी शहर की जनसंख्या वर्ष में 4% बढ़ती है, परंतु प्रव्रजन के कारण वर्ष में 1/2% घटती है, तो तीन वर्षों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई ये आपको बतानी है। तो इसका मतलब ये हुआ, पहले तो 4% बढ़ेगी, फिर आपके पास एक टोटल आ जाएगा, फिर उसका आधा प्रतिशत क्या होगी, कम होगी।
ऐसा मत समझिएगा कि चार प्रतिशत बढ़ी और आधा प्रतिशत कम हुई तो साढ़े तीन प्रतिशत हो गया। पहले चार प्रतिशत बढ़ेगी, फिर जो टोटल होगा उसका आधा प्रतिशत कम होगा। तो आपको कह रहा है इस तरीके से तीन वर्ष होते हैं तो तीन वर्षों के बाद में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई फाइनली हमको ये बताना। तो कर सकते हैं हम इसको, दो तीन तरीके हैं, किसी भी मेथड से हम इसको कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से करेंगे। तो मान लेते हैं पहले कितनी थी जनसंख्या, हंड्रेड, फिर क्या हुआ चार प्रतिशत बढ़ गई, तो इसका मतलब अब कितनी हो गई, सौ का चार कितना होगा, चार ही होगा, वो भी बढ़ चुका है तो कितना हो गया एक सौ चार। ठीक है, तो चार प्रतिशत वृद्धि के बाद में एक सौ चार हो चुकी है, ये चार प्रतिशत की वृद्धि, तो जनसंख्या हो गई वन जीरो फोर। अब देखिए, अब आपको कह रहा है आधा प्रतिशत कम हो गया, तो आपके पास जनसंख्या कितनी हो गई एक सौ चार, इसका आधा प्रतिशत अब कम हुआ है, तो इसका आधा प्रतिशत कम कर लेते हैं। तो इसका आधा प्रतिशत आपको कम करने को कह रहा है, तो ये लीजिए एक सौ चार का आधा प्रतिशत, प्रतिशत हटेगा तो नीचे सौ लगेगा, दो पहले से है तो ये दो सौ हो जाएगा। अब इसको करते हैं हम, ये कैंसिल हो गया जीरो, ये कैंसिल हो गया सात, तो ये दस, सात बटा दस है तो कितना हो गया पॉइंट सात की कमी हो जाएगी। तो जनसंख्या को अगर हम देखें तो एक सौ चार में पॉइंट सात को हम कम कर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ चार में से अगर आप पॉइंट सात कम करेंगे तो अगर और आगे लेना चाहे इसको तो ये कितनी बार गया, सॉरी एक सौ चालीस नहीं एक सौ चार है, यहाँ पे एक सौ चालीस से किया इसलिए ये आ रहा है, ये एक सौ चार है, वन जीरो फोर है। चलिए इसमें आधा प्रतिशत कम करना है तो प्रतिशत हटेगा तो आपको पता है डेफिनेटली नीचे क्या लगेगा, जीरो, दो है तो दो के साथ जीरो तो दो सौ हो गया। चलिए ये double zero as it is रहने देते हैं, इसको कैंसिल कर लेते हैं। सबसे पहले ये गया पांच और ये गया दो, तो ये हो गया पॉइंट फाइव टू। तो पॉइंट फाइव टू की कमी हो जाएगी किस में, एक सौ चार में। तो एक सौ चार में से पॉइंट फाइव टू अगर हम लेस कर ले तो आपके पास कितनी पॉपुलेशन आ रही है एक साल के बाद में, वो आ रही है आपके पास one zero three point four eight. ठीक है, देखिएगा एक साल के बाद में आपके कितने का परिवर्तन आया, सौ था, एक सौ तीन पॉइंट चार आठ हुआ, तो एक साल के बाद में परिवर्तन आ रहा है प्रतिशत में, अगर वृद्धि में देखें तो थ्री पॉइंट फोर एट का। तो इस तरह से हमें कितने साल तक देखना है, तीन वर्षों तक। तो तीन वर्षों तक इसी तरह से वृद्धि होगी तो फाइनली हम आंसर कहेंगे कि कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई कुल मिलाकर जनसंख्या में तीन साल के बाद में दस पॉइंट आठ प्रतिशत की, क्योंकि जनसंख्या अगर सौ लेकर हम चल रहे हैं तो एक सौ दस पॉइंट आठ आएगा, तो सौ से ज्यादा कितना है दस पॉइंट आठ, तो इसका मतलब वृद्धि कितने की हुई टेन पॉइंट एट परसेंट की। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री जीरो थर्टी के बारे में। क्या कह रहा है तीस नंबर सवाल देखिएगा।
एक विद्यार्थी जिसे परीक्षा में 20% अंक मिले 30 अंकों से फेल हो जाता है, किंतु दूसरा विद्यार्थी जिसे 32% अंक मिले वो न्यूनतम उत्तीर्णांक से 42 अंक अधिक प्राप्त करता है, तो बताइए पास प्रतिशत कितना होगा। आसानी से बता सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिएगा ये पहला विद्यार्थी, इस तरह के कई क्वेश्चन हमने लेवल सेकंड में भी और लेवल फर्स्ट में भी किए हैं। तो आपको कह रहा है परीक्षा में 20% अंक मिले एक जने को, तो इसको मिलने वाले अंक हो गए 20%, कोई दिक्कत नहीं। फिर कह रहा है दूसरे को 32% अंक मिले, तो ये लीजिए सेकंड वाले को मिलने वाले अंक हो गए 32%, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको कह रहा है कि 20% जिसको अंक मिले वो 30 अंकों से फेल हुआ है और जिसको 32% अंक मिले हैं वो न्यूनतम उत्तीर्णांक से 42 अंक अधिक लाया है। इसका मतलब जो पास होने वाला है वो इनके बीच में ही कहीं पर है, ठीक है। तो ये 20% अंक लाता है फिर भी फेल होता है कितने से, 30 अंकों से। इसका मतलब 20% में 30 नंबर और आ जाए तो पास हो जाएगा। आगे देखते हैं, लेकिन दूसरा विद्यार्थी 32% अंक लाता है और न्यूनतम उत्तीर्णांक से 42 अंक अधिक लाता है, इसका मतलब पास होने वाले से भी ये कितना आगे है, 42 नंबर आगे है, ठीक है यहां तक। तो आपको पूछ रहा है कि पास होने का प्रतिशत कितना होगा, निकाल सकते हैं आसानी से। तो देखिएगा पहले यहां से यहां देखते हैं, पहले वाले से लेकर दूसरे वाले तक प्रतिशत में कितना बढ़ चुका है, 12% बढ़ चुका है। और नंबर देखें तो कितना बढ़ चुका है, 30 ये और 42 ये, तो 30 और 42 ये हो गया आपके पास 72। तो 72 मार्क्स जो है वो परसेंटेज में किसके इक्वल हो गए, 12% के। तो हम कह सकते हैं कि 72 मार्क्स परसेंटेज में इक्वल है किसके, 12% के। अब हमें परसेंटेज निकालना, इस वजह से हमने ऐसा लिखा। अगर हमें अंक निकालना होता तो हम पहले 12% लिखते और 72 मार्क्स उधर लिखते, ठीक है। चलिए अब देखिए 20% आते हैं फिर भी 30 नंबर से फेल होता है, तो इसका मतलब 20% में 30 नंबर और आ जाए तो पास होने का पता चल जाएगा। तो अगर 30 नंबर का प्रतिशत हम बता दें तो 20% में जो 30 नंबर का प्रतिशत होगा वो अगर जोड़ दिया जाए तो पास होने की स्थिति बन जाएगी, और यही हमें पूछा जा रहा है। तो बस 72 मार्क्स 12% के इक्वल है, तो एक नंबर किसके बराबर होगा, 12/72 के। लेकिन हमें 30 नंबर का प्रतिशत बताना है तो गुणा में कर लेते हैं 30, जिससे हमें 30 नंबर का परसेंटेज पता चल जाएगा। तो ये कैंसिल हो गया 6 बार, ये कैंसिल हो गया 5 बार, तो हम कह सकते हैं कि 30 नंबर 5% के बराबर है। तो इसका मतलब 20% के बाद 30 नंबर और आते हैं तब पास होता है, या फिर अब यूं कह दें 20% के बाद 5% और आता है तो वह पास होता है। तो पास होने के लिए प्रतिशत कितना हो गया, 20 और 5 कितना, 25% वाला पास हो जाएगा। तो इसका मतलब आंसर हो गया हमारा 25%, जो कि मैं ऑप्शन देख सकता हूं। ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड ऑप्शन, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 30। बात करते हैं नेक्स्ट 31 के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, आसान है। विद्यार्थियों के एक समूह में 70% अंग्रेजी बोल सकते हैं, 65% हिंदी बोल सकते हैं। यदि इन विद्यार्थियों में से 27% विद्यार्थी दोनों भाषाओं में से कोई भी भाषा नहीं बोल सकते तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों भाषाएं बोल सकते हैं? इस तरह के खूब क्वेश्चन किए हैं हमने, ठीक है। और इसके लिए हमने एक डायग्राम बनाकर एक इक्वेशन याद रखने के लिए वो डायग्राम बनाया था और वो इक्वेशन हमने समझी थी, रटी नहीं थी। क्या थी? पहले तरह का काम करने वाले प्लस दूसरे तरह का काम करने वाले माइनस दोनों तरह का काम करने वाले प्लस दोनों ही तरह का काम नहीं करने वाले बराबर 100%, मतलब सभी के सभी लोग जिनके लिए ये प्रश्न है। तो पहले तरह का काम प्रश्न को पढ़ने पर हमें क्या पता चला? अंग्रेजी बोल सकने वाले, तो पहले काम करने वाले 70%, दूसरे तरह का काम करने वाले 65%। फिर आगे कह रहा है यदि इन विद्यार्थियों में से 27% विद्यार्थी दोनों भाषाओं में से कोई भी भाषा नहीं बोल सकते तो दोनों ही तरह का काम नहीं करने वाले कितने हो गए? 27% बराबर में सारे के सारे तो है ही। और x क्या होता है? दोनों ही तरह का काम करने वाले। तो यही आपको पूछा जा रहा है कि कितने प्रतिशत दोनों भाषाएं बोल सकते हैं, मतलब x की वैल्यू आपको बतानी। बस सिंपल सा है, कैलकुलेट करके आंसर देख लेते हैं इसका कितना होगा। तो देखिएगा ये 70 है, ये 65 है, इनको ऐड कर लेते हैं तो ये हो गया आपके कितना 65 और 70, ये 5 और ये कितना हो गया 135, ठीक है। ये 135 है, ये 27 है, माइनस का x उधर चला जाएगा तो उधर जाकर ये हो जाएगा प्लस का, तो 135 ये हो गया। अब बात कर लेते हैं इनको ऐड करने की, 135 और 27 है तो ये हो जाएगा आपके कितना 135 27, ये 50 और ये आपके 162, तो 162 और 100 इधर आ जाएगा तो 162% माइनस 100%, तो x की वैल्यू निकालनी है जो कि आ चुकी है कितने 62%। ये था क्वेश्चन नंबर 31। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, 32 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 32 देखिए। एक सर्वेक्षण में सर्वेक्षित लोगों में से 70% के पास कार थी और 75% के पास टीवी मतलब टेलीविजन था, ठीक है। यदि 55% के पास कार और टेलीविजन दोनों थे तो सर्वेक्षित लोगों में से कितने प्रतिशत के पास कार या टेलीविजन में से कोई भी नहीं था? तो सेम वही क्वेश्चन है जो पिछला था, बस वैल्यूज अलग है और लैंग्वेज थोड़ी सी अलग लिख दी गई है। तो पहले तरह का काम करने वाले कितने हो गए 70%।
दूसरे तरह का काम करने वाले कितने हो गए? 75%। फिर दोनों ही तरह का काम करने वाले, मतलब जिनके पास कार और टीवी दोनों ही है, वो कितने हैं? 55% के पास कार और टेलीविजन दोनों थे, तो दोनों ही तरह का काम करने वाले हो गए 55%। फिर हम करते हैं वाई, मतलब दोनों ही तरह का काम नहीं करने वाले, तो वही आपको पूछ रहा है कि ऐसे कितने प्रतिशत लोग हैं जिनके पास कार या टेलीविजन में से कोई भी नहीं है, तो वाई की वैल्यू निकालनी है, बराबर आपके 100%। तो वाई की वैल्यू निकालनी, निकाल लेते हैं। 75 में से 55 को हम लेस कर लें तो कितना हो गया ये, ये हो जाएगा आपके 20, 70 और 20 कितना हो गया 90, तो ये 90 है और ये y है और उधर बराबर में 100 है। तो आपको तो y की वैल्यू चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं 10% आ चुकी है, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, तीसरा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 32। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 33 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.